आइए इसी में हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। JEE Main दो हज़ार चौबीस में फेज वन में तीस जनवरी को इवनिंग शिफ्ट में ये सवाल पूछा गया है। कह रहा है power transmission line feeds input power at two point three kilo volt to a step down transformer with its primary winding having three thousand turns. The output power is delivered at two thirty volt by the transformer. उसके बाद कह रहा है the current in the primary transformer is five ampere, I one दिया हुआ है, and its efficiency is ninety percent, यानी जितना input power होगा output power उतना नहीं होगा, उसका नाइन्टी परसेंट सिर्फ होगा। The winding of transformer is made of copper, copper से transformer का winding बना हुआ है, उसका यहाँ खास रेलिवेंस नहीं है, efficiency हमारे पास दिया है तो उसी से काम करना है। The output current of the transformer is, हमें क्या पता करना है, output current, इसको हम मान लेते हैं आई टू, यही आपको पता करना है। देखिए क्या क्या गिवन है उसको पहले समझने की कोशिश करते हैं। transformer का सवाल हमेशा आसान पूछता है, थोड़ा सा पेशेंस रखना, बहुत कम समय में सॉल्व हो जाता है क्वेश्चन। We one दिया हुआ है two point three kilo volt, kilo को का मतलब थाउजेंड से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड हो जाएगा ये, two thousand three hundred volt, right. N one कितना गिवन है सर, एन वन है थ्री थाउजेंड। We one कितना है, we one है सर टू थर्टी वोल्ट, तो we one नहीं, क्या है ये output voltage, step down transformer है, वोल्टेज घट गया, number of turns N two भी कम हो जाएगा। एन टू पहले पता लगाएंगे, गिवन नहीं है। एन टू पता लगाने का फ़ायदा क्या होगा कि आप आउटपुट साइड में करंट बता सकते हैं कि कितना होना चाहिए या आउटपुट साइड का पावर कितना होना चाहिए। हाँ, हालांकि यहाँ पे एन टू का भी हम लोग को खास खासम खास ज़रूरत नहीं है, राइट। आप चाहे तो एन टू पता कर सकते हैं, पर उसकी ज़रूरत नहीं है। कुछ एक्स्ट्रा डेटा दिया रहता है, उसकी ज़रूरत यहाँ पे पड़ेगी नहीं, एन वन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिए आ, होता क्या है, एक आइडियल transformer के केस में हम जानते हैं आइडियल transformer जहाँ पे किसी तरह का कोई लॉस नहीं है, मतलब efficiency क्या है, efficiency hundred percent है, तो जो input power होगा वही आउटपुट पावर होगा, आउटपुट पावर और input power बराबर होगा, यानी we to I to जो है वो बराबर होगा we one I one के। ये आइडियल सिनेरियो है। पर यहाँ जो है ना transformer आइडियल नहीं है। transformer क्या है, आइडियल नहीं है। क्या दिया हुआ है, efficiency ninety percent है, मतलब आउटपुट पावर input power के बराबर नहीं है। जो हमने दिया उसका दस परसेंट लॉस हो गया और नब्बे परसेंट ही आउटपुट में मिल रहा है। आपने सौ जूल दिया तो नब्बे जूल बाहर निकलेगा, दो सौ जूल दिया तो एक सौ अस्सी जूल बाहर निकलेगा, उसका नब्बे परसेंट बाहर निकलेगा। यानी कि ये जो आउटपुट है वो यहाँ पे है, तो P output जो है वो नब्बे परसेंट ऑफ P input होगा। ये हमारे क्वेश्चन में गिवन है, करेक्ट। आउटपुट पावर क्या होगा sir, V two into I two, और नाइन्टी परसेंट मतलब ninety by hundred zero point nine, right, into input power. Input power क्या होगा, V one I one, correct. हमें क्या पता करना है, आउटपुट करंट पता करना है, आई टू पता करना है यहाँ से, ठीक है। तो I two is equal to हो गया zero point nine, V one कितना दिया हुआ है sir two thirty, I one कितना है टू थर्टी है या टू थ्री डबल जीरो, तेईस सौ है, है ना, तेईस सौ। करंट कितना है five divided by two three zero, इन दोनों को काटेंगे तो ये दस बार में कट गया, तो ये कितना आ रहा है आई टू, आई टू आ रहा है sir ten into point nine, nine हो गया, nine into five forty five ampere. Similar type का क्वेश्चन जो है ना इसी साल JEE Main में पूछा गया है, एग्जैक्ट डेट मुझे याद नहीं आ रहा, ट्वेंटी नाइन जनवरी को शायद सिमिलर टाइप का क्वेश्चन पूछा है। तो इस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड जहाँ एफिशिएंसी गिवन है और आउटपुट में करंट आपसे पूछ रहा है, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये आइडियल सिनेरियो है जिसकी ज़रूरत नहीं है, अगर आइडियल सिनेरियो नहीं है तो फिर ये वाला कॉन्सेप्ट हम लोग यूज करेंगे। I hope आप लोगों को क्लियर होगा। एक बार आंसर चेक कर लें। आउटपुट करंट कितना होना चाहिए, पैंतालीस एम्पियर। अब आउटपुट करंट ज़्यादा क्यों हो गया कहेंगे, क्योंकि वोल्टेज कम हुआ है तो करंट बढ़ जाता, ताकि दोनों का जो प्रोडक्ट है वो आसपास का रहे। आइडियल सिनेरियो में तो बराबर होना चाहिए V into आई, पर अगर आइडियल सिनेरियो नहीं है तो आसपास ही होना चाहिए। तो V क्योंकि हमने दस बार टेन टाइम्स घटा दिया है तो करंट टेन टाइम्स बढ़ना चाहिए था, पर यहाँ नाइन टाइम्स बढ़ा है क्योंकि efficiency ninety परसेंट है, राइट। सही आंसर फोर्टी फाइव है।